नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान pariksha Plus में। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन आप सभी के लिए लेके आया हूँ। CSIR के द्वारा सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की वैकेंसी 444 पदों पे और बहुत बेहतरीन वैकेंसी निकली है। और जब से वैकेंसी निकली है, जब से मैंने इसके बारे में आपको सूचना दिया है, लगातार बच्चे कॉल कर रहे हैं कि सर इसके तैयारी करने की सही रणनीति क्या होनी चाहिए, हम कैसे इसमें पढ़े, किताबें क्या होनी चाहिए, रिसोर्सेज क्या होने चाहिए, ऑनलाइन स्टडी ही करें या फिर हम सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, और क्या सेल्फ स्टडी करके हम यहाँ पे सिलेक्शन ले सकते हैं। एग्जाम में इतना कम समय मिला है तो एक बहुत बेहतरीन जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कैसे करेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि ये बहुत बहुत एक बोल सकते हो बहुत बेहतरीन जॉब है। 444 पर 10 साल बाद वर्ष 2013 में आई थी और तब सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के नाम से नहीं, CASE जो 2013 थी वो असिस्टेंट के नाम से होती थी, जो तीन कैटेगरी में होती थी। हालांकि सेम वैकेंसी है, सब कुछ वही है, बस पदों की संख्या बढ़ गई है, सिलेबस में थोड़ा सा चेंज है और उसके बाद कंपटीशन एक बहुत अच्छा इस बार देखने को मिलेगा। पिछली बार मैं बता दूं तो केवल इकहत्तर हजार बच्चे फॉर्म भरे थे, जिसमें से सत्रह हजार अपीयर किए थे और उस रेस्पेक्ट में इस बार तो कंपटीशन अच्छा खासा होने वाला है। लेकिन कैसे तैयारी करें, पिछली बार से इस बार चीजें बहुत अच्छी भी हैं, बहुत नई भी हैं, रिसोर्सेज भी हैं, सब कुछ आपको इस सेशन में जानकारी मिलने वाला है। तो यदि आप CSIR के द्वारा CASE 2023 की तैयारी कर रहे हो तो आप बिल्कुल सही जगह पे हो। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और वीडियो को लास्ट में देखिएगा। आपके सारे समस्याओं का, सारे क्वेश्चंस का यहाँ पे जो जवाब है वो आपका इस वीडियो में मिलने वाला है। बहुत बेहतरीन तरीके से टीम pariksha Plus जो आपकी मदद करने वाली है, सब कुछ मैं इसमें बताने वाला हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि SO और ASO में कैसे करें तैयारी, क्या सेफ स्कोर होना चाहिए, टोटल जो पैटर्न है उसमें कितना हम लोग स्कोर कर लें कि हमारा सिलेक्शन हो जाए, किताबें क्या लें, कौन से पीडीएफ पढ़ें, कोचिंग करें या सेल्फ स्टडी करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें दो टॉपिक दिया है, एथिक्स और मैनेजमेंट। इसमें 25-25 क्वेश्चन, हालांकि तीन स्पेशल टॉपिक है, 25 एथिक्स के, 25 मैनेजमेंट के और 25 डिसीजन मेकिंग के। तो मैं डिसीजन मेकिंग को अलग नहीं मानता हूं, ये आपका हर जगह पढ़ते ही आते हो, एज अ रीजनिंग का पार्ट होता है। बट 50 क्वेश्चन है, ये जो आपके लिए चैलेंज लग रहा है, इसको हम लोग कैसे टैकल करें। क्या ये परीक्षा यूपीएससी जैसी है या यूपीएससी जैसी नहीं है, इस परीक्षा को निकालना आसान है कम मेहनत में। तो मैं सबसे पहले पूरे सेशन को स्टार्ट करने के पहले आपके दिमाग में जो आपकी स्थिति है कि नहीं इसका सिलेबस बहुत वास्ट है, ये तो यूपीएससी जैसे पैटर्न पे जाएगा, तीन महीने में नहीं हो सकता, तो मैं आपको एक लाइन में बताऊंगा ऐसा नहीं है, ये यूपीएससी बिल्कुल भी नहीं है। अभी ये पूरी वीडियो आप देखोगे फिर आप समझ जाओगे कि मैं ये शब्द क्यों बोल रहा हूं कि यूपीएससी नहीं है। It's only क्योंकि क्या कोचिंगें हो रही है केवल हाइप क्रिएट कर रही है यूपीएससी यूपीएससी, ये यूपीएससी नहीं है। केवल एथिक्स सब्जेक्ट आ जाने से कोई चीज यूपीएससी नहीं बन जाता, इस चीज को समझना। आगे हम लोग समझेंगे किस प्रकार से तैयारी करना है। तो ये सबसे पहले तो आप लोग के एक हाई डिमांड पे आपसे मैंने पूछा था कि आपके डिमांड पे क्या फीस रख दी जाए, आप लोगों ने 1500, 2000, 2500 और उसके बाद 1000, कुछ बच्चे तो मजाक में हंसी मजाक में 100, 199, 99 बोल के गए थे, जो बाकी इन सब की तैयारी करते हैं वनडे एग्जाम्स की। बट मैंने पहले बता दिया था कि मजाक आपको नहीं करना है, लेकिन आपके लिए जहां पे अन्य संस्थाएं इस पूरे कोर्स को 4000, 5000, बिल्कुल आप सही सुन रहे हो कि अगर किसी भी संस्था पे जाओगे इस पूरे कोर्स को यूपीएससी का हाइप देके 4000, 5000 में कोर्स यहाँ पे सेल किया जा रहा है। pariksha Plus आपके लिए बहुत न्यूनतम शुल्क मिला है। हालांकि मैं इसके बारे में यहाँ पे बताने नहीं आया हूं, मैं जो बताने आया हूं वो आपके लिए जो सबसे ज्यादा रिसोर्सेस क्या जरूरी हैं, किताबें कौन सी होनी चाहिए, कौन सी किताबें आप पढ़ोगे, क्या इसके लिए किसी पब्लिकेशन के डेडिकेटेड Books आई हैं, या फिर जो pariksha Plus के नोट्स होते हैं, जो pariksha Plus इसके लिए कोई डेडिकेटेड नोट्स बना रहा है और बनाया है अगर, तो उसमें क्या क्वालिटी होगी, उन सब का डेमो वगैरह सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम इसकी डिटेलिंग करते हैं कि आखिर हमें तैयारी कैसे करनी है, बाकी सारी बातें बाद में होती रहेंगी। तो ये आपका CASE 2023 है और CASE यहाँ पे कंबाइंड एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जो एग्जामिनेशंस होते हैं आप देख सकते हो, और ये CSIR के द्वारा है। CSIR जनरली जो साइंटिफिक रिसर्च के लिए माना जाता है, बट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एडमिनिस्ट्रेशन की आवश्यकता पड़ती है और उस एडमिनिस्ट्रेशन में सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की। हालांकि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में सेक्शन ऑफिसर की डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं होती है, हमेशा रिव्यू ऑफिसर की होती है, उसके बाद प्रमोशन के बाद क्या होते हैं, सेक्शन ऑफिसर या असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बनते हैं। बट CSIR जो पहले असिस्टेंट के नाम से निकालती थी वैकेंसी, वो वही वैकेंसी है। पिछली बार जो वैकेंसी निकली थी 2013 में निकली थी, 106 पद के लिए लगभग निकली हुई थी। तब कंपटीशन बहुत कम था, रिसोर्सेज बहुत कम अवेलेबल थे, पैटर्न भी अलग था, 150 150 क्वेश्चन, 150 प्रीलिम्स में, प्रीलिम्स के Paper 1 और पेपर 2 होता था, 150 Paper 1, 150 Paper 2 और फिर आपका इंटरव्यू। तो पैटर्न लगभग सेम है, बस यहाँ पे क्या क्या दिया गया है, पेपर 2 में थोड़ा सा चेंजेस किया गया है और पेपर 2 में 150 की जगह पे 200 क्वेश्चन किए गए हैं, 50 क्वेश्चन जो बढ़े हैं और वो 50 क्वेश्चन और कोई नहीं, वो एथिक्स वाले पार्ट बढ़े हैं और डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट बढ़ा है, क्योंकि मैनेजमेंट पिछली बार भी था। आते हैं हम लोग, ये सारी चीजें आप लोग देख ही लिए होंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, कब से फॉर्म चालू है, कब से फॉर्म का लास्ट डेट है, तो फॉर्म चालू है, लास्ट डेट का आप इंतजार मत करो, पता लगे मत भर पाओ। पांच सौ रुपए केवल फीस है और वो भी केवल जनरल EWS OBC के लिए, बाकी सबके लिए जीरो रुपए फीस है। ग्रेजुएशन केवल मांगा है तो आप सभी लोग इसके लिए एलिजिबल हो। पहले उम्र 28 मांगता था, अब इसमें जो एज मांग रहा है वो 33 मांग रहा है, मतलब पिछले साल से पांच साल ज्यादा का रेंज बढ़ा दिया है और उसके बाद भी सारी कैटेगरीज में रिलैक्सेशन है। It means all of you are eligible, मतलब एक बहुत बड़ा चंक, जो बहुत बड़ा एक बोल सकते हो कि रेंज होता है एस्पिरेंट्स का, जो एक इंतजार करते रहते हैं कि हमारे पास कोई एक अवसर, ऐसा अवसर है, ऐसे गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो हम अपने एक रेगुलर एग्जाम की तैयारी करते रहते हैं जो हर साल आता रहता है, ऐसे एग्जाम बीच में आ जाए जो हमारे लिए एक बूंद साबित हो, हमारे लिए एक कहीं ना कहीं वरदान साबित हो और ऐसे इंपॉर्टेंट, ऐसे बेहतरीन अगर वैकेंसी आपके सामने आ जाती है 10 साल बाद, तो यकीन मानिए 10 साल क्यों नहीं आई, इसीलिए नहीं आई कि शायद ये आपकी किस्मत की वैकेंसी थी। और अगर आप ऐसे तैयारी कर लोगे अच्छे से तो नो डाउट इसमें बहुत अच्छे से आप इसमें अपना एक पद ले सकते हो। कैसे लोगे उसको मैं बताता हूं। आप लोगों ने पैटर्न देख लिया होगा, जो बच्चे पैटर्न नहीं देखे उनको मैं बता दूं। अभी इसमें क्या होगा, तीन स्टेज में पेपर होगा, Paper 1, Paper 2 और आपका होगा पेपर 3। Paper 1 और पेपर 2 आपका एमसीक्यू बेस्ड होगा, ऑब्जेक्टिव होगा। पेपर 3 आपका डिस्क्रिप्टिव होगा। आपको क्या होगा, पेन आ, लिखना होगा कॉपी पे, डिस्क्रिप्टिव बेस पे होगा, राइटिंग टाइप में होगा, जिसमें एसे, प्रिसाइज राइटिंग और आपका क्या होगा, एप्लीकेशन राइटिंग होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों होगा, मतलब निबंध और पत्र लेखन भी आप कर सकते हो, संक्षेपण कर सकते हो। Paper 1 में अगर देखा जाए तो इन्होंने, जो बच्चे डरते रहते हैं कि मेरी जीएस कमजोर नहीं है, मैं Paper 1 कैसे कर पाऊंगा, ऐसे में समझिएगा कि Paper 1 में केवल जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज दिया है। जनरल अवेयरनेस में केवल हिस्ट्री, मतलब इंडियन हिस्ट्री, मतलब कंप्लीट इंडियन हिस्ट्री, आप एंशिएंट, मिडिवल और आप क्या कर दो मॉडर्न कंप्लीट पढ़ लोगे तो आपकी इंडियन हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगी, इससे ज्यादा नहीं आपका है। और लगभग हर एग्जाम में इतनी हिस्ट्री आप पढ़ते हो। इसके अतिरिक्त आपका पॉलिटी, पॉलिटी में इन्होंने थोड़ा सा बढ़ा के दिया है क्योंकि गवर्नेंस भी इसमें थोड़ा सा पूछा जाएगा, तो आ, आ, उसके अतिरिक्त जो आपका है करंट अफेयर्स है, ये मिला के आपके तीन पार्ट मिला के कितने होंगे, 100 क्वेश्चन। और जो आपका 50 क्वेश्चन होगा वो आपका क्या होगा, वो आपका इंग्लिश का होगा, और इंग्लिश आपका बेहद आसान यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे 0.33 मतलब 1/3 का निगेटिव है, एक पॉजिटिव है, 120 मिनट आपको Paper 1 में मिलेगा। Paper 1 और पेपर 2 एक ही दिन होगा, पिछली बार भी हुआ था, ये बोल देते हैं कि जितने नंबर ऑफ फॉर्म पड़ेंगे उसके आधार पर किया जाएगा। बट कितने भी फॉर्म पड़े, अभी तो इनका प्लान ये है कि सीबीटी मोड पे लेंगे, ऑनलाइन परीक्षा लेंगे, लेकिन इनकेस फॉर्म ज्यादा होते हैं तो ये ऑफलाइन भी ले सकते हैं। और Paper 1 पेपर 2 चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, ये क्या करेंगे, ये सेम डे में लेने का प्रयास करेंगे। तो ये एक ही दिन में होगा। और पेपर 2 में 200 क्वेश्चन है, इसमें आपकी बाकी मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है, जीएस के बाकी पोर्शन है, और अतिरिक्त आपके दो टॉपिक आए हैं जिसमें एथिक्स, इंटीग्रिटी, एप्टीट्यूड है और आपका एक कौन सा है, मैनेजमेंट है। लेकिन वो बहुत आसान टॉपिक है, मैं आपको बता दूं मैं क्यों आसान बोलूंगा। अभी दिमाग में आएगा सर इतना आसान आप क्यों बोल रहे हैं, मैं बताता हूं क्यों आसान है। जो चौथा चरण आपका Paper 1 पेपर 2 के कंबाइंड मार्क्स के आधार पे आप पेपर 3 में बुलाए जाओगे, और पेपर 3 में भी अगर आप क्या कर देते हो, बढ़िया नंबर लाते हो, तो इन तीनों के कंबाइंड के आधार पे आप इंटरव्यू के लिए बुलाए जाओगे। इंटरव्यू ध्यान दीजिएगा केवल और केवल सेक्शन ऑफिसर के पोस्ट के लिए है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जिसमें सबसे ज्यादा पद है उसके लिए इंटरव्यू नहीं है, क्योंकि वो गेस्टेड ऑफिसर की पोस्ट नहीं है। सेक्शन ऑफिसर एसओ यानी कि गेस्टेड ऑफिसर की पोस्ट है तो उसमें इंटरव्यू नेसेसरी हो जाता है। एएसओ में इंटरव्यू नहीं है तो इंटरव्यू की जगह पे वो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट लेंगे, और आप सारे बच्चे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट की इससे पहले के एग्जाम में तैयारी करते आए हो, मुझे पता है, वो कुछ अलग नहीं है, वही आपको स्प्रेडशीट बनवाना है, वही आपको थोड़ा बहुत टाइप करवाना है, वही आपको कॉलम डिजाइन करवाना है, वो सब कुछ आपका क्या होगा कंप्यूटर पे जो बेसिक चीजें होती हैं, एक्सेल और वर्ड पे काम होता है, थोड़ा बहुत पेंट पे काम होता है, वो सारी चीजें इंटरनेट पे काम होता है, वो आपका सीपीटी होता है। आते हैं हम लोग को इसे थोड़ा सा ब्रीफिंग करते हैं कि आपको कैसे इसमें एक एक पोर्शन लेके चलना है।
तो सबसे बड़ी बात कि जब आप किसी चीज की तैयारी करने जाते हो आपके पास दो तीन चीज होनी चाहिए। आप सबसे पहले एलिजिबिलिटी चेक करते हो, क्या आप एलिजिबल हो। तो आप 33 साल से अगर आ, आ, कम के हो तो आप एलिजिबल हो, ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आप एलिजिबल हो। अब इससे ज्यादा आपको एलिजिबिलिटी में कुछ नहीं सोचना है, बस ना आपको कोई फिजिकल सोचना है, ना आपको कोई मेडिकल सोचना है, कुछ नहीं सोचना है। बस अगर आप ग्रेजुएट हो और आप 33 साल के अंदर हो जनरल कैटेगरी में, अगर आप ओबीसी या एससी या एसटी तो उसमें 3 साल 5 साल क्रमशः क्या होता है रिलैक्सेशन है, आप उस हिसाब से देख लीजिएगा। तो 33 5 38 38 साल या 40 साल बहुत ज्यादा होता है, आप लगभग सभी लोग एलिजिबल हो, मुझे पता है। अब history of India and Indian national movement, ये आपका जो 100 क्वेश्चन होगा इसमें इंडियन हिस्ट्री है, इसके बारे में मैं अतिरिक्त तो कुछ भी नहीं बताने वाला हूं इस सेशन में, क्योंकि ये कंप्लीट हिस्ट्री आपको एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न पढ़ लोगे, इसमें सेम फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ऐसा नहीं है कि यूपीएससी टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा। सीएसआईआर पेपर करवाया जाएगा जनरल, आप ऐसे बोल सकते हो, बहुत टफ लेवल का बना देंगे तो स्टेट पीसीएस लेवल का बना देंगे, इतना ऐसा नहीं बनाएंगे कि आप इसे कर ना पाओ, एक फैक्ट बेस पे थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट बेस पे क्वेश्चन आपका ये रहेगा। हालांकि सीएसआईआर है तो सीएसआईआर अपने खुद के दिमाग के लिए जाना जाता है। सीएसआईआर में काम करने वाला कोई एम्प्लॉय हो या फिर उसका बैठा कोई एडमिनिस्ट्रेटर हो या फिर पेपर बनाने वाला कोई क्या हो, वहां पर अथॉरिटी हो, क्योंकि सीएसआईआर अपना पेपर खुद करवाती है, इनके अथॉरिटीज ही पेपर बनाते हैं, तो थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल मिक्स आपको पेपर मिलेगा, बहुत बैलेंस पेपर, ना इजी ना टफ, एक इजी टू मॉडरेट को छूता हुआ, मतलब एक जनरल इंफॉर्मेशन आप अगर अच्छे से तीन महीने आने वाले तीन महीने मतलब दिसंबर, जनवरी और फरवरी, फरवरी लास्ट में आपका जाके हो सकता है पेपर हो जाए या मार्च के फर्स्ट वीक में उन्होंने फरवरी लास्ट वीक बोला है, तो हो सकता है कि अगर दिसंबर, जनवरी, फरवरी तीन महीने अच्छे से पढ़ लोगे तो ऐसा नहीं कि आप नहीं कर पाओगे, कोई बहुत रॉकेट साइंस वाला पूछने नहीं जा रहा है। दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया और polity, constitution of India polity हर जगह पढ़ते हो। गवर्नेंस और सोशल जस्टिस थोड़ा सा होता है, लेकिन गवर्नेंस और सोशल जस्टिस कोई ऐसा टॉपिक नहीं है कि आप इसे कोई पहली बार पढ़ने जा रहे हो। आप लोग अक्सर पॉलिटी पढ़ते हो, एम लक्ष्मीकांत की किताबें पढ़ते हो, उसमें ये सारे टॉपिक कवर होती हैं। अगर आप नहीं भी एम लक्ष्मीकांत पढ़ते हो तो गवर्नेंस वगैरह में कुछ खास नहीं है। आप ऐसे समझो ये सब मिला के अगर तीनों पार्ट को डिवाइड किया जाए, करंट अफेयर सबसे ज्यादा वेटेज होगा, 100 में अप्रॉक्स 40% क्वेश्चन, मतलब कि 40 क्वेश्चन से ज्यादा आपके क्या होंगे, लगभग आपका करंट अफेयर्स के ही क्वेश्चन होंगे। उसके बाद अगर इसको देख लिया जाए तो 30-30 क्वेश्चन, जिसमें हिस्ट्री के क्वेश्चन ज्यादा रहने के चांस हैं, तो 35 25, इस 25 में कॉन्स्टिट्यूशन इंडियन पॉलिटी के अगर देखा जाए तो मेन ऐसे एक्सप्रेशन नहीं कर सकते हो, बट फिर भी आप देखा जाए तो इन दो पार्ट में 18 से 20 क्वेश्चन केवल आपके इसके होंगे, गवर्नेंस के आपके 3 से 4 क्वेश्चन होंगे। बट गवर्नेंस और सोशल जस्टिस कुछ अलग नहीं है, वो पॉलिटी का ही पार्ट है, वो आप जब पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। करंट अफेयर्स में हमेशा बोलता हूं कि करंट अफेयर्स के लिए आपको किसी संस्था पर डिपेंडेंट नहीं रहना है, आपको किसी कोचिंग पे आपको घंटों घंटों बहुत ज्यादा मैराथन और यूट्यूब पे आपको करंट की वीडियोस नहीं देखनी है। करंट अफेयर्स के लिए आप सबसे ज्यादा जो फोकस्ड होता है वो आप मैगजीन पे फोकस रहो। कोई संस्था आपसे क्वेश्चन करवाती है, कोई आपसे मैराथन करवाता है तो और कहीं से नहीं, वही जो मैगजीन्स होती हैं या फिर जो पीआईबी वगैरह के रिसोर्सेस होते हैं वहां से उठाते हैं। और मैगजीन भी जब करंट अफेयर्स बनाती हैं तो पीआईबी वगैरह से बनाती है, बहुत अच्छे से कंपाइल करती हैं। तो आप केवल करंट अफेयर्स की मैगजीन, जिससे घटना चक्र हो गया, घटनासार हो गया, प्रतियोगिता दर्पण हो गया, क्रॉनिकल हो गया, ये चार आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। जो भी आपको पसंद हो आप इनमें से कोई भी कवर कर सकते हो। तो करंट अफेयर्स के लिए आपको अतिरिक्त ना कोचिंग की, ना अलग से किताब की कुछ भी जरूरत नहीं है। तीस तीस पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस रुपए में किताबें आती हैं मैगजीन, वहां से आप पढ़ सकते हो। और ये आपका मेजर चंक चालीस क्वेश्चन सौ में से लगभग यही कवर करेगा। बाकी हिस्ट्री के लिए अगर आप बोलो कि कोई किताब, तो स्पेशली मैं बोलूंगा कि इतना बहुत डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, मैं यहाँ पे एक किताब आपको सजेस्ट कर सकता हूँ कि जो महेश बर्णवाल की एक संपूर्ण इतिहास की किताब है, बहुत अच्छे से उन्होंने कंपाइल करके दिया है, आप वो पढ़ सकते हो। और पॉलिटी के लिए बोले कोई लक्ष्मीकांत, अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ रखा है तो आप लक्ष्मीकांत फॉलो करो, अदरवाइज मैं आपको बोलूंगा कि तीन महीने में लक्ष्मीकांत भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। Pariksha Plus आपको बहुत बेहतरीन इसका भी नोट्स देगा। हालांकि अगर आप केवल pariksha Plus के नोट्स पढ़ते हो, और नोट्स कौन सी, वो किताबें आपके लिए स्पेशली डिजाइन की जा रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो, एक एक किताबें आपके लिए बहुत बेहतरीन तरीके से डिजाइन की गई हैं हर पार्ट का। तो मैं सबसे पहले तो आपको अगर किताबों की बात पूछते हो मुझसे कि सर कौन सी किताबें ली जाए, एक एक पार्ट का, आप चाहे इतिहास की बात करोगे, आप चाहे पॉलिटी गवर्नेंस की बात करोगे, इंग्लिश की बात करोगे, रीजनिंग, गणित, विज्ञान की बात करोगे, पर्यावरण, क्योंकि आपने एक टॉपिक जो पर्यावरण, अर्थव्यवस्था, इन सबको एक साथ दे दिया है, बट हमने अलग अलग इसे करके दिया है। इथिक्स जो आप सबसे ज्यादा परेशान हो रहे हो, डिसीजन मेकिंग और पेपर सॉल्विंग जो है, और उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम सॉल्विंग सॉरी जो मैनेजमेंट है ये, और भूगोल, सारे जितने पार्ट आपके सिलेबस में एक एक का नोट्स बहुत बेहतरीन। इसको मैं आपको डेमो भी करके दिखा दूंगा, ठीक है, अभी आगे मैं दिखा दूंगा, बट मैं आगे पहले से कर दूं कि किस प्रकार से हम लोग इसको बना रहे हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से कंटेंट कर रहे हैं। तो मेरा पहला सजेशन तो आपको यही रहेगा कि अभी आप बहुत ज्यादा किताबों के चक्कर में मत फंसो। अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो आप उसका रिवीजन करो, तब आप नया चीज मत पढ़ो। और आपने नहीं पढ़ रखा है तब मैं आपको बोलूंगा कि आप <coughs> सॉरी केवल pariksha Plus के नोट्स पढ़ लेते हो तो मोर देन सफिशिएंट है, need not to worry about, और कहीं भी आपको कोई भी अतिरिक्त रिसोर्स पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो आप ये जो बुक है ई बुक पीडीएफ के फॉर्मेट में आपको कोर्स में मिलेंगे, अलग से नहीं मिलेंगे, पहले से बता दे रहा हूं। तो हिस्ट्री आप यहां से कवर कर लेंगे, उसके बाद पॉलिटी हो गया, करंट अफेयर्स मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं हम लोग इंग्लिश में। इंग्लिश के लिए पचास क्वेश्चन है और सबसे अच्छी बात है इन्होंने एक एक पार्ट को एक्सप्लेन कर दिया है, मतलब कि आप थोड़ा सा वोकैब पोर्शन और थोड़ा सा ग्रामर पोर्शन पे अच्छा मजबूती बना लोगे तो यहाँ पे इंग्लिश में पचास में अच्छा स्कोर कर सकते हो। और बच्चे स्कोर करने वाले चालीस प्लस बहुत आराम से स्कोर करके आते हैं, किसमें, इंग्लिश में। यहाँ पे हो सकता है सौ में आपके स्कोर पचहत्तर से अस्सी ही रह जाए, बहुत अच्छा पढ़ोगे तब भी, बट इंग्लिश में अगर आप बहुत अच्छा पढ़ लोगे तो चालीस से पैंतालीस, क्योंकि यहाँ की जो इंग्लिश है आपका ऐसे क्वेश्चन पूछता है जो गलत कम होते हैं, जैसे एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट। अगर आपको इसके कॉन्सेप्ट पता है तो यहां से क्वेश्चन गलत नहीं होते, कितने भी हार्ड हो जाएं। कारण क्या है, क्योंकि चार विकल्प दिए होते हैं और चार विकल्प में से आप एलिमिनेट कर लिए जाते हो। ऐसे ही अगर यहाँ पे बात किया जाए ईडम फ्रेजेस हो गया, यहाँ पे पंक्चुएशन हो गया, तो ये या फिर कंप्रहेंशन हो गया, इन पार्ट से आप क्या करते हो, स्कोर जल्दी से क्या करते हो, स्कोर आपका ज्यादा बढ़ जाता है। अब जो सेंटेंस करेक्शन और कॉमन एरर है, इस पार्ट में थोड़ा सा आपके स्कोर कम होते हैं, बाकी सारे पार्ट आपके क्या हैं, स्कोरिंग पार्ट हैं। तो इंग्लिश में अगर आप थोड़ा सा भी एफर्ट पुट कर लोगे, अच्छे से पढ़ लोगे, और सर्वेश सर आपको ऑलरेडी कितनी जगह सेलेक्टेड है, कितनी बेहतरीन इंग्लिश पढ़ाते हैं, ऐसा बच्चा जिसको इंग्लिश ना आती हो, बिल्कुल जीरो लेवल का हो, उसको भी एक एडवांस लेवल की बहुत बेहतरीन लेवल के इंग्लिश कवर करवाते हैं, तो आपको सर्वेश सर कवर करवाएंगे। आप भी फैकल्टी से भी मिलवा दूंगा आपको कि कौन कौन सी फैकल्टीज पूरे कोर्स में आपको होने वाली हैं। आते हैं हम लोग Paper 2 में। तो Paper 1 आपका 150 क्वेश्चन का है, 100 नंबर जनरल अवेयरनेस है, 50 क्वेश्चन इंग्लिश है। और आपको Paper 1, क्योंकि Paper 1, Paper 2, Paper 3 तीनों के मार्क्स जुड़ेंगे, Paper 1 में ही मैक्सिमाइज करके चलना है, ये नहीं कि Paper 1 की केवल क्वालिफाई है। पिछली बार क्या हुआ था, इन्होंने इस बार भी नोटिफिकेशन में लिख रखा है कि अलग अलग पेपर के ये क्या कर सकते हैं, पर्टिकुलर Cut OFF डिसाइड कर सकते हैं। तो पिछली बार क्योंकि 17,000 बच्चों ने ही पेपर दिया था, 106 वैकेंसी थी, उन्होंने क्या किया कि करीबन बावन परसेंट है ना, 150 क्वेश्चन था, उसका बावन परसेंट अप्रॉक्सीमेट अठहत्तर क्वेश्चन या बहत्तर क्वेश्चन समथिंग, वो अठहत्तर क्वेश्चन था। उन्होंने क्या किया था, Cut OFF कर दिया था कि इससे जितना ज्यादा कोई अगर 150 में से 78 नंबर कोई पाता है तो वो क्या करेगा, वो बुला लिया जाएगा Paper 2 और Paper 3 में क्या कर दिया जाएगा, बुला लिया जाएगा पेपर इंटरव्यू के लिए, उसका कॉल आ गई थी। लेकिन यहाँ पे क्योंकि इस बार फॉर्म भरने के ज्यादा चांसेस हैं तो एक मेरिट भी डिसाइड कर सकते हैं। तो इस बात को आप दिमाग में रखना, एक नेसेसरी Cut OFF बना दिए, जैसे पिछली बार बावन परसेंट बनाए थे, इस बार हो सकता है साठ पैंसठ परसेंट भी बना दे, ऐसा Cut OFF हो सकता है। अभी इन्होंने कुछ भी डिस्क्लोज नहीं किया है, बट ये भी हो सकता है कि ये क्या करें, नम, आ, 5 गुना या 10 गुना क्या कर लें, इंटरव्यू के लिए बुला लें और वहां पे आपका मेरिट बेस हो जाएगा। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए ये है इंटरव्यू तक पहुंचने के लिए कि अगर इन्होंने क्या कर दिया, Cut OFF बना दिया, और Cut OFF बहुत बनाएंगे तो पिछली बार बावन परसेंट था, इस बार साठ से पैंसठ परसेंट, इससे ज्यादा आपका Cut OFF नहीं बनेगा, तो ये दिमाग में रखते हुए चलिएगा। तो अगर आप देखो जैसे कि पहला पेपर 150 का है, तो 150 का अगर वो साठ परसेंट बनाएंगे तो 15 छक्के हिसाब से आपका बन जाएगा, ठीक है, 90 क्वेश्चन के आसपास आपको करना रहेगा। ऐसे ही ये 200 क्वेश्चन अगर 60% बना दिए तो आपको लगभग 120 क्वेश्चन करना रहेगा, ये दिमाग में रखिएगा। 15 अगर 150 200 क्वेश्चन है ना, तो 200 क्वेश्चन में 120 क्वेश्चन आप लगभग सेक्शनल Cut OFF हो जाएगा। हालांकि अभी हम लोग आते हैं कि इस सेक्शन में Paper 2 में आपको किस प्रकार से करना है। तो general intelligence, reasoning and mental ability, इसमें कुछ अलग नहीं है, कॉमन सा आपका जो रीजनिंग होता है वही रीजनिंग है। अरिथमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी जो होता है इसमें आपका कॉमन मैथ्स है, मैथ्स मतलब नंबर सिस्टम, उसके बाद अरिथमेटिक, आपका परसेंटेज हो गया, आपका प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, आपका सीआई और एसआई हो गया, रेशियो हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, टाइम स्पीड डिस्टेंस हो गया, उसके बाद आपका एवरेज हो गया और आपका एक चैप्टर मेंसुरेशन हो गया। इन सबको मिला के ज्यादा से ज्यादा डीआई पूछ लेंगे, 25 क्वेश्चन होगा, तो मैक्सिमम 3 डीआई होगा, बाकी आपके 22 क्वेश्चन क्या होंगे, अरिथमेटिक और नंबर सिस्टम के होंगे, जिसमें नंबर सिस्टम के क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे भी मॉडरेट लेवल के होंगे, इजी टू मॉडरेट, बहुत आसान नहीं और बहुत टफ नहीं।
जनरल साइंस यहाँ पे अगर देखा जाए तो इन्होंने जनरल साइंस में जब टॉपिक को एक्सप्लोर किया है तो केमिस्ट्री के पार्ट को ज्यादा लिखा है। ऐसा लग रहा है केमिस्ट्री बड़ा है, बट केमिस्ट्री बड़ा नहीं है। ध्यान देना, जब सिलेबस में टॉपिक को खोल देता है तो वो आसान हो जाता है, क्योंकि हमें पता हो जाता है केमिस्ट्री में हमें क्या क्या केवल पढ़ना है। फिजिक्स में उसने केवल लिख दिया मैकेनिक्स, अब मैकेनिक्स में पूरा मैकेनिक्स भी आता है, पूरा काइनेमेटिक्स भी आता है, उसमें फ्लूइड मैकेनिक्स भी आता है, आप क्या पढ़ोगे। उसने केवल लिख दिया साउंड, साउंड में आप सारा साउंड पढ़ोगे। उसने लिख दिया ऑप्टिक्स, तो वो क्या कर दिया है, केवल एक एक टर्मिनोलॉजी लिख दिया। मॉडर्न फिजिक्स, अब मॉडर्न फिजिक्स में आपको सारे सिलिकॉन, जर्मेनियम, जितने भी आपको कम्युनिकेशन सिस्टम है, सब कुछ आपको मॉडर्न फिजिक्स में पढ़ना है। तो इस हिसाब से आपका सिलेबस कम, आप मत देखो कि सिलेबस कौन सा बड़ा है, आप ये देखो कि किसका ज्यादा एक्सप्लेन करके दिया। जैसे पॉलिटी में इसने क्या किया, सिलेबस को पूरा खोल दिया, तो आपको पता है कि यही यही टॉपिक पढ़ा है। आपको केवल लिख दिया था पॉलिटी और गवर्नेंस, तो आपको समझ में आता है हम कौन कौन सी टॉपिक पढ़े, कौन कौन सी छोड़े। तो ये आपकी स्ट्रेटजी अच्छे से बन सकती है। अभी एक चौथा जो पार्ट है वो economic, social development, general issues, environment, ecology, biodiversity. इन्होंने क्या किया है, इन्होंने इकोनॉमिक्स को, इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट और इन्वायरमेंट और इकोलॉजी को एक साथ किया है। तो ये जो इकोनॉमिक्स है ये कोर इकोनॉमिक्स भी हो सकती है, करंट से भी रिलेटेड हो सकती है, एनवायरमेंटल इकोनॉमी भी हो सकती है। कुल मिला के ऐसा नहीं है कि आपका इकोनॉमी बहुत ब्रॉड पढ़ना है, बहुत कम क्वेश्चन होंगे। ये आपका मेन जो पार्ट है एनवायरमेंट, इकोलॉजी और उसके इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव पे है। 25 क्वेश्चन उन्होंने अलग से किया है। उसके बाद जो सबसे ज्यादा आपको परेशान करने वाला पार्ट है एथिक्स, इंटीग्रिटी और एप्टीट्यूड। अब यहां पे इन तीन पार्ट को मैं थोड़ा सा आपको ज्यादा अच्छे से बताऊंगा। पहली बात तो ये यूपीएससी नहीं है, दिमाग से निकाल दो। यूपीएससी जो पेपर बनाता है वो एक अलग लेवल का पेपर बनाता है जिसमें से आपकी कॉन्सेप्ट मजबूत होने चाहिए, आपकी बेसिक्स स्ट्रांग होनी चाहिए। यहाँ पे जो पेपर बनेगा वो फैक्चुअल बेस बनेगा। और प्रत्यक्षम किम प्रमाणम मैं आपको दिखा देता हूं कि जो पिछली बार पेपर बना था, सारे पिछली बार का एक बार सिलेबस आप देख लो। अभी इसका सिलेबस आपने मोटा मोटा देख लिया है, इसका आप सिलेबस थोड़ा सा देखो, है ना। यहाँ पे आप थोड़ा सा सिलेबस देखो, मैं इसकी ब्राइटनेस थोड़ा सा कम कर दे रहा हूं, वहां से ब्राइटनेस कम करवा दे रहा हूं ताकि आपको यहाँ पे एग्जैक्टली दिख जाए। अब आप इसे देखोगे तो पिछली बार सिलेबस में इन्होंने Paper 1 में 150 दिया था। पेपर 2 की बात करती है वो सेम चीज है, लगभग वही इंग्लिश आपका है और वही आपका क्या है, वही आपका जनरल इंटेलिजेंस, यहाँ पे रीजनिंग भी अलग से दे दिए थे। बस जो पेपर 2 था इसमें क्या किए थे, पेपर 2 में ये सब्जेक्ट स्पेसिफाइड दे दिए थे। और सब्जेक्ट स्पेसिफाइड कहने का मतलब ये हो गया कि इन्होंने, क्योंकि जैसे इस बार भी 3 सेक्शन में आया है, जनरल सेक्शन में आया है और उसके बाद आपका स्टोर सेक्शन में आया है और आपका कौन सा है, फाइनेंस एंड अकाउंट सेक्शन में आया। 3 कैटेगरी पहले भी थी, 3 कैटेगरी इस बार भी है। तो जो पेपर 2 था उसमें डोमेन नॉलेज था और डोमेन नॉलेज में इन्होंने क्या किया था, अगर आप अच्छे से पढ़ोगे, ये तो आपका Paper 1 का है जिसमें मैथ, रीजनिंग, जीएस सब साथ कर दिए थे और इसके बाद इंग्लिश में सिलेबस बिल्कुल चेंज नहीं किए। अगर आप यहां पे देखोगे तो इन्होंने डोमेन नॉलेज में ये सीसीएस का कंडक्ट जो रूल था, एफआर कंडक्ट रूल, जो एसआर थे, एफआर थे वहां से। लेकिन जो पांचवें टॉपिक को आप देखोगे मैनेजमेंट, यहां पे 40 क्वेश्चन पिछली बार था और एज इट इज इनका पूरा का पूरा सिलेबस इस बार भी उठा के इन्होंने इसमें रख दिया है। तो यहां पे पहले 40 था, अब इसको क्या कर दिए, कम करके 25 केवल कर दिए। बाकी पोर्शन को इन्होंने जैसे ईआरपी एप्लीकेशन ऑपरेशन मैनेजमेंट था, अब यकीन मानो कि सिलेबस देखने से ऐसा लगता है पता नहीं क्या पूछ लिया था। और मैं आपको बताऊं पूछा क्या था, पूछा आपसे ये था कि अगर कोई सरकारी कर्मचारी है तो उसको साल में कितनी छुट्टी मिलेगी, सरकारी कर्मचारी है तो किस ग्रेड पे पे उसे एयर में जो एयर ट्रैफिक होता है या बोल सकते हो कि हवाई जहाज से उसे यात्रा करने को मिल सकता है, या फिर कितने जो अगर कोई महिला है गर्भवती है तो साल में कितनी छुट्टी ले सकती है, चाइल्ड केयर लीव कितना ले सकती है, कितना परसेंट डीए होता है, एचआरए कितना परसेंट होता है, ये सारी चीजें आपकी ईआरपी वगैरह में पूछे था। तो ये कोई बहुत बड़ी नॉलेज नहीं होती है। हालांकि जब इस बार है ही नहीं तो हमें पढ़ने की जरूरत नहीं। मैनेजमेंट का पार्ट अगर मैं बोलूं तो मैनेजमेंट में जैसे प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में planning, organisation, directing control, job analysis, job description, job specification, job design, job change, ऐसा लग रहा है पता नहीं क्या है, मोटिवेशन, लीडरशिप, कम्युनिकेशन, बट बहुत आसान यहाँ पे पूछा था। इन सब के टॉपिक ऐसे हैं कि अगर आप बिल्कुल ना पढ़ के जाओ ना, थोड़ा सा भी अगर आपको अंदर एडमिनिस्ट्रेशन का थोड़ा सा मैनेजमेंट की स्किल है आपके अंदर और आप ये पेपर देने जाओ तो गारंटीड बता रहा हूं कि 25 में से 12 प्लस क्वेश्चन आप आज की डेट में जब इस सिलेबस का, इस एग्जाम का आपको सिलेबस तक नहीं पता है तब आप 12 प्लस करके आओगे। फिर से मैं बोलूंगा प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, इस बात को आप देख लेते हैं। अभी मैं आपके सामने जो पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था एक दो क्वेश्चन लाके रखी दे रहा हूं, है ना। एक वीडियो में इतनी सारी चीजें देना थोड़ा सा आ, बड़ा टास्क हो जाता है, लेकिन फिर भी मैं चाह रहा हूं कि एक ही वीडियो में आपको कहीं अतिरिक्त जाने की आवश्यकता ना पड़े। क्वेश्चन पूछा था process of identifying and attracting prospective eligible candidates, मतलब कि एक एलिजिबल कैंडिडेट है उसको आइडेंटिफाई करना है तो इसे आप क्या करोगे, इसी को तो रिक्रूटमेंट बोलते हैं। कितना बेसिक क्वेश्चन था। उसने पूछा a systematic exploration of the activities within a job, अगर आप किसी जॉब में किसी एक्टिविटीज का एक एनालिसिस कर रहे हो क्या, है ना, तो वो क्या हो जाएगा, वो जॉब एनालिसिस हो जाएगा। एक्सप्लोरेशन मतलब उसका क्या कर रहे हो, उसको आप उसकी जांच कर रहे हो, तो ये जॉब एनालिसिस हो जाएगा। ऐसे ही आपसे क्या क्वेश्चन पूछा था, यहां पे अगर आप देखो तो ये क्वेश्चन आप देखोगे कि आ, आ, योजना अवधि के दौरान विकसित पूर्व निर्धारित मानकों की तुलना में वास्तविक प्रचलन कार्यों के सतत विश्लेषण और माप को क्या कहते हैं, इसमें योजना बनाना या फिर नियंत्रण या मॉनिटरिंग या स्टाफिंग। ऐसे पूछा था कि अगर टीम की आवश्यकताओं के अनुरूप बनाने के लिए हर व्यक्ति अपने अपने कार्य कौशल का पुनः समायोजन करते हैं, इसे क्या कहते हैं, job evaluation, job change, job morphing, job specification. तो ये मतलब बहुत बहुत बेसिक सी चीज, एक सीधा बोल दिया किसी कार्य के उद्देश्यों, अपेक्षित कौशलों, निहित जिम्मेदारियों, कार्य करने की स्थितियों आदि के लिखित विवरण को क्या कहा जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, कार्य मूल्यांकन हो जाएगा। अपेक्षित शैक्षिक अर्हताओं आवश्यक पूर्व, मतलब कि ये सिंपल आपका डेफिनेशन पे, कहीं कार्य मूल्यांकन पे, कहीं कार्य, एक जनरल सा सिंपल सा पूछ लिया लीफो मेथड क्या है, लास्ट इन फर्स्ट आउट। आपसे सिंपल से पूछ लिया कि एक एम्प्लॉइज को अलग अलग आप क्या करते हो, उसका पोस्ट करते हो तो उसे क्या बोला जाता है, क्यों करते हो, तो उसे जॉब रोटेशन बोला जाता है। मतलब कि एक बहुत बेहतरीन टाइप का ये ऐसा है जो आप नहीं भी पढ़े होगे तो भी इसका उत्तर क्या करके आओगे, सही करके आओगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं पढ़ना पड़ेगा। इसमें जैसे क्या होते हैं, कुछ आपके टॉपिक्स हैं, जैसे मोटिवेशन है, इसमें अलग अलग फिलोसफर की थियरी क्या रही है, उनके उन्होंने क्या उन्होंने क्या वक्तव्य दिए हैं, तो इन सबसे आपके क्वेश्चन भी बनते हैं, ऐसे भी क्वेश्चन देखे गए हैं। तो यहां से आपको एक पूरा पढ़ोगे बहुत बेहतरीन तरीके से पूरा कंटेंट आपको कवर करवा दिया जाएगा pariksha Plus से, उसके लिए परेशान मत हो। तो एथिक्स में मैं फिर से बोल रहा हूं कि एथिक्स में परेशान नहीं होना है। ये ऐसे टॉपिक हैं जिनको आपको, क्योंकि जब एमसीक्यू बेस्ड आता है तो ये करना आसान हो जाता है। ये आपका क्या है, यहाँ पे आपको कुछ राइटिंग स्किल नहीं करना है, एमसीक्यू बेस्ड में ऑप्शन एलिमिनेट करके आप कर लोगे। जो आपका यहाँ पे डिसीजन मेकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग केस स्टडीज में है, जैसे आप सीएसआईआर में आपको बोल देगा कि आप एसओ या एसएसओ के पद पे हो और किसी इंप्लॉय के अचानक से तबीयत खराब हो जाती है, ऐसे में आप सबसे पहला कार्य क्या करोगे? कोई इंप्लॉय किसी काम से कहीं पे गया हुआ हो, उसका रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है, ऐसे में आप सबसे पहले डिसीजन क्या लोगे? तो ये सारी चीजें केस स्टडीज पे होती हैं जो रीजनिंग बेस्ड होती है, वर्बल रीजनिंग बेस्ड होती है। ये बहुत आसान पार्ट है। मैनेजमेंट आपको मैं खुद कवर करवा दूंगा, उसके लिए बिल्कुल मत परेशान हो, चाहे इन्वेंट्री की बात हो, चाहे फिर आपका लीफो फीवो की बात हो, कोई भी हो, या मैनेजमेंट जॉब डिस्क्रिप्शन या किसी भी चीज की जरूरत है, वो सारी चीजें मैं आपको कवर करवा दूंगा। एथिक्स के लिए आपको मैं अभी एक बार बता ही देता हूं। नेशनल ज्योग्राफी सबसे पहले बात कर लेते हैं, फिर आपको टीम से मिला देते हैं। नेशनल जो ज्योग्राफी है इसमें आपको केवल इंडियन ज्योग्राफी पढ़ना है। तो एक सेफ स्कोर अगर आप देखोगे, अगर आप यहां पे देखोगे तो ओवरऑल जो आपका पैटर्न बन रहा है ये 150 क्वेश्चन का एक बन रहा है, 200 क्वेश्चन का, ये Paper 1 है, ये Paper 2 है, और Paper 1 और Paper 2 मिला लोगे तो आप Paper 3 में जाओगे, जो आपका कितना हो जाएगा, जो आपका ये भी 150, Paper 3 भी जो आपका है वो 150 का ही है, एक बार मैं कंफर्म कर लूं, 150 का ही है, है ना। Paper 3 भी आपका कितना का है, ये 150 का ही है, ठीक है। Paper 3 जो आपका यहाँ पे ये भी 150 का है। उसके बाद जो चौथा स्टेज है, एसओ के लिए केवल इंटरव्यू 100 नंबर का और एएसओ के लिए सीपीटी क्वालिफाइंग, उसमें कोई नंबर नहीं है। मतलब आपके लिए ये तीन पोर्शन ज्यादा मेन है। इसमें से आप आसानी से, क्योंकि यहाँ पे करंट अफेयर्स है और इंग्लिश है और आपका क्या है हिस्ट्री और पॉलिटी ज्यादा विषय नहीं है, तो आपको इस 150 में कम से कम आपको 105 प्लस अगर स्कोर कर लेते हो तो आप अपने आगे की राह खुद बना लोगे। दूसरा पार्ट है इसमें, इसमें दूसरे पार्ट में टोटल 8 पार्ट हैं। 8 पार्ट में देखा जाए तो मैथ्स हो गया, अगर इसमें रीजनिंग हो गया, इसमें क्या हो गया जो प्रॉब्लम सॉल्विंग हो गया, इसमें आपका मैनेजमेंट हो गया, ये सारे क्या हैं, ये सारे स्कोरिंग पार्ट हैं। इनसे आप तुरंत क्या कर पाओगे, स्कोर कर पाओगे। 8 पार्ट में 5 पार्ट स्कोरिंग है, मतलब कि आप 125 नंबर में आप 110 स्कोर कर सकते हो। Maths, reasoning, problem solving, management और मैं साइंस की बात कर लूं, है ना, ये 5 पार्ट में क्या है, ये आपके स्कोरिंग पार्ट है। उसके बाद इवन में यहाँ पे मैनेजमेंट भी आपका स्कोरिंग पार्ट है। साइंस की जगह पे अगर मैं मैनेजमेंट लिखूं तो ज्यादा बेहतर होगा, है ना, मैनेजमेंट मैंने पहले लिख दिया है। <coughs> तो ये क्या है, ये आपके जो तीन पच्चीस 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 वाले ना, प्रॉब्लम सॉल्विंग, एथिक्स और मैनेजमेंट, वहां से आप स्कोर कर ले जाओगे। और मैथ्स और रीजनिंग ये स्कोरिंग पार्ट है, मतलब कि अगर 125 में से आप 105 110 क्वेश्चन कर लेते हो तो बहुत अच्छे से होंगे। उसके बाद जो आपका कोर पार्ट है, जैसे आपका इंडियन ज्योग्राफी, इन्वायरमेंट, इकोनॉमिक्स, या आप हर जगह पढ़ते ही हो, ये आप कितना अच्छे से स्टडी की उस पर डिपेंड करता है। तो ये दो पार्ट पे आप स्कोर करने का प्रयास करो। डिस्क्रिप्टिव में एवरेज मार्किंग होती है, इसमें आप, मैं पिछली बार का बच्चों का नंबर भी आपको दिखा दूंगा किसी सेशन में। तो इसमें एवरेज मार्किंग होती है, बस आपको एक पैटर्न है, जैसे पत्र लेखन है तो आपको मॉड्यूल पता होना चाहिए। एसे में आप थोड़ा बहुत भी अच्छा लिख देते हो तो एसे में एवरेज मार्किंग आपकी हो जाती है। तो ये आपका एवरेज मार्किंग होता है, मतलब कि 150 में 60 से 70% सबको दे दिया जाता है, 90 से आपका 100 के बीच में सबको नंबर मिलेगा। तो आपको ये दो पोर्शन है और मैं आपको इतना बोलूंगा कि जो एसओ के लिए है, एसओ के लिए टोटल 600 नंबर का होगा, एसओ 600 नंबर का होगा और जो एएसओ होगा वो 500 नंबर होगा। मतलब कि अगर आपको अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो टारगेट आपका 350 प्लस इसमें होना चाहिए और लगभग 420 प्लस आपका स्कोर किसमें होना चाहिए, ये आपका एसओ में होना चाहिए। जहां पे इंटरव्यू में रेंजेस देखे गए हैं, किसी को 49 और 50 नंबर भी मिले हैं तो किसी को 90 नंबर भी मिले हैं। हालांकि इनके प्रोटोकॉल्स होते हैं, अगर उस हिसाब से चले गए, आपकी अगर बॉडी लैंग्वेज अच्छी है तो आप 60 नंबर तो ऐसे ही पा जाओगे, बाकी 10-20 नंबर जितना अच्छा आप आंसरिंग कर लो। इंटरव्यू बाद की बात है, उसके लिए पूरा प्रिपेयर कर दिया जाएगा। आप इंग्लिश में दे सकते हो चाहे हिंदी में दे सकते हो, इंटरव्यू की चिंता आपको नहीं करनी है। तो एक सेफ स्कोर में एसओ और एएसओ की बोलूं तो 420 और 350 है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस सेफ स्कोर तक पहुंचे कैसे, तो मैं आपको इतना बोलूंगा, देखिए छोटे बच्चे नहीं हो आप, और बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आपको कुछ भी बहका दिया जाए तो आप समझ जाओगे। आप अपना बुरा भरा जो बुरा है अपना भला है, सब कुछ आप समझते हो कि क्या आपके लिए उचित है क्या अनुचित है। अभी मार्केट में क्योंकि दो ये पूरा पैटर्न बदला है, मार्केट में बहुत सारे पब्लिकेशंस ऐसे आएंगे जो सीधा कवर चेंज के करके बोलेंगे कि हाँ भैया हमने इसकी किताब निकाल दी, और मैं कहूँ तो उसका कुछ नाम भी ले लूँ, पब्लिकली प्लेटफॉर्म पे मैं नाम नहीं ले सकता हूँ, बट केवल आप देखोगे तो मुश्किल से 5-10 दिन में, अब आप सोचो कि इस वैकेंसी का पता भी 2 दिन पहले 3 दिन पहले लगा है और आप 2-3 दिन में आप 8-12 किताबें लॉन्च कर दोगे। नहीं, अगर आप यही pariksha plus में बोलोगे तो मैं आपको बिल्कुल बोलूंगा कि ये आपको केवल केवल अभी ये किताबों पे काम चल रहा है वो आपको दिखाया जा रहा है। हाँ, मैथ्स के, रीजनिंग के, साइंस के, इन सब के कंटेंट थोड़े रहते हैं, बट आपको एथिक्स का, आपका पूरा जो मैनेजमेंट का है, डिसीजन मेकिंग का है, ये सारे पार्ट CSIR के आधार पे आपको बनने हैं। तो पूरा कंटेंट आपका यहाँ पे क्या किया जा रहा है, बनाया जा रहा है। और इसका मैं एक बार डेमो, कितना कितना तेजी से काम ये पूरा टीम pariksha Plus कर रही है उसको मैं आपको दिखा दे रहा हूं। एक ये डेमो पीडीएफ आप इसका देख सकते हो, है ना। ये CSIR SO ASO का CSE 2023 का पूरा बनाया जा रहा है। इसमें आप देखोगे तो सबसे पहले जैसे नैतिकता, सत्यनिष्ठा और योग्यता, ये आपका क्या है, ये आपका एथिक्स वाला पार्ट है, ठीक है। हाँ, ये ऐसे ही आप ये पूरा पूरा अगर आप देखोगे तो ये एथिक्स का एक नोट्स बहुत ही व्यापक रूप में यहाँ पे आपको कवर कराया जा रहा है। ऐसे ही आप ये दोनों, एक तो हिंदी मीडियम में भी और इंग्लिश मीडियम में भी, आप हिंदी मीडियम में सेम चीज देखें, आप इंग्लिश मीडियम में भी कि एथिक्स एंड ह्यूमन इंटरफेस हो गया आपका, what ethics is about, essence of ethics, पूरा एक एक सिलेबस में जो आपका दिया हुआ है कि एसेंस क्या होता है एथिक्स का, ethics in India and resource of the ethics क्या है। जैसे आप एथिक्स के बारे में थोड़ा भी जानकारी आपको पता होगा तो एंशिएंट से ही इसका ब्रिज बना है। जैसे आप बोलोगे तो आ, यहाँ पे आ, बुद्ध की बहुत सारी फिलोसफी आप पढ़ोगे, है ना, बुद्धिस्ट जो एथिक्स होते हैं, जैन की एथिक्स पढ़ोगे, सिख की एथिक्स पढ़ोगे, ये सारे स्वामी विवेकानंद एक ब्रिज का काम किए वेस्टर्न और जो बोल सकते हो कि ईस्टर्न कंट्रीज के बीच में। तो ये जो पूरा एक एथिक्स है बहुत बेहतरीन, एथिक्स इन इंडिया कैसे आया, हिस्टोरिक टेस्ट क्या है, डिटर्मिनेंट्स ऑफ एथिक्स पूरा जो आपका सिलेबस में दिया है एकदम बहुत बेहतरीन आपको इसका क्या किया जा रहा है, एक नोट्स बनाया जा रहा है। और हिंदी इंग्लिश आपको दोनों ही मीडियम में दोनों बच्चों के लिए इसका प्लानिंग क्या है, या फिर मैनेजमेंट, अगर आप मैनेजमेंट देखोगे तो एक एक आपको पूरा ये जो कंटेंट बनाया गया है आप इसे देख सकते हो। जैसे मोटिवेशन है, उनकी थ्योरीज क्या है, क्लासिकल थ्योरी क्या है, जैसे पिछली बारी एफ डब्ल्यू टेलर का, हेनरी फॉयल का आया था पिछली बार, एमबीओ क्या होता है, पीटर एफ ड्रकर ने क्या कहा था, इनसे चीजें आपको यहाँ पे पढ़ मिल जाएगा। साइनर्जी, पिछली बार टाइप्स ऑफ प्लान में साइनर्जी से पिछली बार क्वेश्चन पूछा था। सिक्स सिग्मा क्या होता है, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा था। जैसे आप मोटिवेशन में जाओगे तो मोटिवेशन में अलग अलग लोगों की क्या होती है, थ्योरी होती है। ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे, ये सारी आपको जो स्टाफिंग और डायरेक्टिंग होता है, ये सारा आपको एक एक चीज बहुत बेहतरीन तरीके से, जैसे लीडरशिप हो गया या फिर आपका कम्युनिकेशन हो गया, तो एक एक चीज आपको यहाँ पे देखो थ्योरीज ऑफ मोटिवेशन, यहां से पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा गया था। और ये आपको एक एक चीज कि हर्बर्ग्स का क्या है, ब्रूम का क्या है, पोर्टलार का क्या है, सबका एक एक का आपको यहाँ पे मैनेजमेंट का। और ऐसे ही आपके जो पारंपरिक विषय हैं, ये आपको एथिक्स और मैनेजमेंट है। आप इंग्लिश में देखोगे तो बाइलिंगुअल नेट्स, इंग्लिश और हिंदी में दोनों में आपको इंग्लिश का भी बाइलिंगुअल करके दिया गया है कि आप किसी भी भाषा से हो, दोनों भाषा में आपको ये आसान पड़ेगा इसे करने में। इंग्लिश के बाद आप देखोगे तो मैथ्स वगैरह इतना बेहतरीन आपको यहाँ पे बना के दिया गया है कि एकदम रिप्रेजेंटेशन फॉर्म में आप केवल नोट्स अच्छे से पढ़ लोगे। ये आपका वोकैब बुक है, सारे वोकैब कहाँ से आपको इडियम फ्रेजेस, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स कहाँ से आपको कवर करने। मैथ्स आप देखोगे तो मैथ्स भी पूरा बाइलिंगुअल प्रकार से एक बहुत बेहतरीन तरीके से आप इसे देख सकते हो अच्छे से। ये आपको पूरा नोट्स ये दिया जा रहा है। तो एक जो डेमो पर्पज है, ये और किसी का डेमो नहीं है, ये जो आप किताबें देख रहे हो इन्हीं का डेमो है। अब ये किताबें मैं इतना आपको एश्योर कराता हूं कि अगर आपको इतना ही पढ़ ले, ऐसा नहीं है कि आपको बहुत मोटी मोटी किताबें पढ़ने की जरूरत है। कुल मिला के अगर आप देखो तो यहाँ पे 10 से 12 किताबें हैं और प्रत्येक किताबें जैसे आपका एथिक्स 40 से 45 पेज का हो जाएगा, ऐसे ही मैनेजमेंट भी आपका 50 से 55 पेज का हो जाएगा, ऐसे ही आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग उसमें केवल क्वेश्चंस वेट पे ज्यादा काम होगा, वो भी आपके 60 से 70 पेज पे वो हो जाएगा। रीजनिंग मैथ्स के आपके 50 50 70 70 के, साइंस के आपके 70 80 पेज के। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो सारे को मिला लोगे तो हजार से डेढ़ हजार पेज मैक्सिमम जाएगा। और आपके पास 3 महीना इतना, आप इतनी बड़ी वैकेंसी के लिए, एसओ के लिए, गेस्टेड ऑफिसर के लिए, सीएसआईआर में बैठने के लिए आप हजार और डेढ़ हजार पेज कंज्यूम नहीं कर सकते हो। इसके साथ आपको असिस्ट करने के लिए हमारी जो पूरी की पूरी टीम है, है ना, जो पूरी टीम है वो आपको यहाँ पे पूरा असिस्ट करने वाली है। जिसमें आपको मैं बता दूं कि जो मैनेजमेंट पार्ट है वो मैं आपको खुद ही पढ़ाऊंगा, आपको मैथ्स में खुद ही पढ़ाऊंगा, जो रीजनिंग आपका है डिसीजन मेकिंग आशीष सर पढ़ाएंगे, एथिक्स आपको विवेक मिश्रा सर पढ़ाएंगे, ऑलरेडी उन्होंने ईएससी के मेंस ऑलरेडी कितनी बार इंटरव्यू दे चुके हैं, इस समय वो लखनऊ मेट्रो में कार्यरत हैं। सर्वेश सर आपका जो पहले भी आईवी एसीआईओ में रह चुके हैं वो आपको इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, एक बहुत बड़ा अनुभव के साथ अरुण सर आपको जो थर्ड पेपर की कहीं ना कहीं मदद करेंगे। रमन सर बहुत बेहतरीन, उनका कॉन्सेप्ट बहुत बहुत ज्यादा अनुभव के साथ आपको पूरा पॉलिटी और गवर्नेंस पढ़ाएंगे। तो एक एक बोल सकते हो कि बहुत बेहतरीन टीम के साथ मैं अगर यहाँ पे आ, मेरे पास टीम की सारी फोटो हो तो मैं हाँ टीम की सारी फोटो भी आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूं कि जो जो भी अगर मैं यहाँ पे लाया हूं तो ठीक है, एक सेकंड बस मुझे यहाँ पे दे दीजिए, ये ये मैं आपको मिला देता हूं एक एक फैकल्टीज से कि कौन आपको क्या पढ़ाएंगे। आपको बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक, जैसे आपको मैनेजमेंट में खुद पढ़ा रहा हूं, मैंने बताया ना आपको डिसीजन मेकिंग आशीष सर और रमन, ये डिसीजन मेकिंग हो गया, रीजनिंग हो गया, आशीष सर पढ़ाएंगे। एथिक्स आपको विवेक मिश्रा सर पढ़ाएंगे, फहीम सर आपको भूगोल और पर्यावरण पढ़ाएंगे, ये आपको हिस्ट्री भी पढ़ा रहे होंगे। पॉलिटिक गवर्नेंस रमन सर पढ़ाएंगे, सर्वेश सर आपको इंग्लिश पढ़ाएंगे, साइंस आपको नवीन सर मिल रहे होंगे, मैथ्स आपको फिर से मैं पढ़ाऊंगा। थर्ड पेपर में आपको इतने अनुभवी टीचर आपके अरुण शुक्ला सर जो आपको पढ़ाएंगे निबंध पत्र लेखन, इन सब के बारे में जानकारी देंगे। रीजनिंग आपके आशीष सर और इतिहास आपको फिर से फहीम सर। तो लगभग आठ से नौ फैकल्टीज के साथ दस से बारह किताब के साथ एक बहुत बढ़िया कंटेंट के साथ टीम pariksha Plus इसके लिए उतरी है। और सबसे बड़ी बात है कि इसका आपने हमसे पहले ही बोला था कि सर फीस ऐसा रखिएगा कि हम इसके क्या करें, तैयारी कर पाए। बहुत सारे बच्चे थे, हालांकि मैं आपको सही बता रहा हूं सिलेबस तो वास्ट था, इतनी सारी फैकल्टीज, इतना सारा आपके लिए सारी चीजें अवेलेबल कराना एक चैलेंज था, बट फिर भी टीम pariksha Plus अगर आप देखोगे तो CSIR SO ASO का जो कोर्स है वो केवल 2500 में लॉन्च की है। उसके बाद भी पहले 100 बच्चों के लिए हमने इस कोर्स को केवल कितने में रखा है, 999 में रखा है। आप यहां पे देखोगे तो ये कोर्स जो केवल है 999 में है, 2500 का कोर्स केवल 100 बच्चों के लिए। और सबसे अच्छी बात है, मैं फिर से एक बार आप सभी का, जितने बच्चे टीम pariksha Plus पे इस विश्वास के साथ जुड़ते हो, बिना कोर्स लॉन्च किए केवल एक बार ऐप पे कोर्स पब्लिश हो गया, बिना उसकी कोई सूचना दिए, जो मैंने 100 का पहला टारगेट रखा था वो आपने कुछ घंटों में पूरा कर दिया है। तो मैं बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं उसके लिए एक बार जो आपकी ये बिलीफ है। हालांकि ये कोर्स अब मैं आपको बता रहा हूं कि CSIR का SO ASO का कंप्लीट जो टारगेट Batch है दो से तीन महीने का, हम लोग आपका ये फरवरी के सेकंड वीक तक पूरा कंप्लीट करेंगे, जिसमें लाइव Classes, उसकी फिर रिकॉर्डेड क्लास भी मिलेगी, Classes की जो आपकी बोर्ड की पीडीएफ होती है वो नोट्स आपको मिलेंगे। इसके अतिरिक्त जो मैंने आपको सारे ई बुक दिखाए वो पीडीएफ के फॉर्म में आपको पीडीएफ नोट सेक्शन में मिलेंगे। सारे आपको स्टडी मटेरियल के साथ आपको टॉपिक टेस्ट मिलेंगे, टॉपिक क्विजेज मिलेंगे। इसके अतिरिक्त आपकी जो वैलिडिटी होगी वो टिल एग्जाम तक होगी। इसकी फीस पच्चीस सौ थी, लेकिन पहले जो सौ बच्चे हैं उनके लिए नौ सौ निन्यानवे।
हालांकि ये पूरा हो चुका है। मैं क्योंकि थोड़ा लेट से ही हूं इसलिए मैं अतिरिक्त हंड्रेड बच्चों के लिए फिर से बढ़ा दे रहा हूं। तो ये अभी आप ये इसे अवेल कर सकते हो, जिसके बाद फीस बढ़ जाएगी। अभी आप अन्य संस्थाओं के देखोगे तो कोई पांच हजार कोई सात हजार इसकी फीस रखा हुआ है, जिसके रिस्पेक्ट में पच्चीस सौ प्लस जीएसटी कोई फीस नहीं होती है, और उसके रिस्पेक्ट में नौ सौ निन्यानवे तो बिल्कुल कुछ नहीं होता है। तो बिल्कुल लेट मत करिए, जिन्हें भी जुड़ना है। मैं आपको इतना इतना आपको एश्योर कराता हूं कि अगर आप इतना कंटेंट कर लेते हो तो आपके लिए मोर देन सफिशिएंट होगा। जब भी आप किसी कोर्स से जुड़ते हो तो आपका पहला क्वेश्चन दिमाग में आता है, सर क्या मैं इतना पढ़ लूं तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा? मैं बोलूंगा बिल्कुल नहीं। अगर आप केवल ये सोचो कि इतना पढ़ के और आपका सिलेक्शन हो जाए तो ऐसा नहीं है। पढ़ना और उसे कंज्यूम करना, उसे बार बार रिवाइज करना, उसे एक कोटा पूर्ति अलग चीज होती है। आप पढ़ो, आप सारी Classes अच्छे से कवर करो, आप सारे जो टेस्ट हैं, जो क्विजेज हैं, उन्हें अच्छे से कवर करो। जितना हम आपको बता दे रहे हैं, जितना आपको फॉलो करा दे रहे हैं, वो पाथ फॉलो कर लो, जो हमारी टीम का मार्गदर्शन होगा उसको आप फॉलो कर लोगे तो हाँ, मैं वहां पे आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट गारंटी लेता हूं कि आपका चयन लेने से कोई नहीं रोक पाएगा। लेकिन आप केवल ये बोलो कि मैं केवल किताब ले लूं और पढ़ जाऊं, मेरा सिलेक्शन हो जाए, तो शायद मैं वहां पे बोलूं कि यह आपकी अपनी क्षमता पर डिपेंड करेगा। केवल पीडीएफ पढ़ने से, केवल किताब पढ़ने से आप यहाँ पे कर लो, बात समझ में आ रही। लेकिन अगर हमारे बताए हुए रास्ते पे आप अच्छे से कर ले जाओगे तो मैं इस बात को एश्योर करा रहा हूं, फिर आपको इसके अतिरिक्त तो कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। सारी Classes, सारे नोट्स, सब कुछ, मतलब ए टू जेड जो भी आपको नीड है, सब कुछ आपको इस केवल नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है। तो उम्मीद है कि यहाँ पे आपको एक बहुत अच्छा सा आइडिया दिमाग में बैठा होगा कि किस प्रकार से हमें तैयारी करनी है, किस प्रकार से हमें आगे बढ़ना है। सेशन अगर पसंद आया तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। और आप में से कितने ऐसे बच्चे हो जो CSIR SO के SO और ASO का फॉर्म भर दिए हो और भरने जा रहे हो, तैयारी करने जा रहे हो, मुझे कमेंट में जरूर बताएं। इसके अतिरिक्त यदि आपके कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में से पूछ सकते हैं। अगर आपको कोर्स से जुड़ना है तो आप बिल्कुल लेट मत करिए। आपको क्या करना है, आप Pariksha plus app Google Play Store से डाउनलोड कर लीजिए, या फिर आप हमारी वेबसाइट live dot Pariksha plus dot O R G पे भी जा सकते हैं। वहां पे जाएंगे तो आपको जैसे ही कोर्सेज सेक्शन में जाएंगे, ऐप इंस्टॉल जो इंस्टॉल किए हैं वो सीधा कोर्सेज सेक्शन में जाओ, जो नहीं किए हो वो सीधा सी कोर्सेज सेक्शन में जाओगे, CSIR SO ASO। अभी आपको जो यहाँ पे दिखेगा वो नौ सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी ग्यारह सौ अठहत्तर आपको प्राइस लगभग दिखेगी। ये आप अभी आ, क्योंकि इसमें परचेज है, आप व्यू कोर्स करोगे, परचेज कर लोगे तो व्यू कोर्स आ जाएगा, जिसमें भी जैसे जैसे चीजें प्रीवियस ईयर पेपर, कुछ आपके पीडीएफ नोट्स यहाँ पे देखिए, डेमो का, मैथ्स का, रीजनिंग का, ज्योग्राफी का, साइंस का, एनवायरनमेंट का, इंग्लिश का, कंप्यूटर का, इन सब का आपका लगना पहले से क्या हो गया, शुरू हो गया। तो नोट्स आपके अपलोड होने शुरू हो गए जो कॉमन थे। अभी भी देखो जो नए पार्ट है जिन्हें हमें अपडेट करना यहाँ पे नहीं आया है, तो वो हम ऐसे ही आपको केवल कवर बदल के नहीं दे सकते, उसमें पूरा अपडेशन चलेगा, क्या चीजें हो सकती क्या नहीं हो सकती है, सब कुछ आपको कवर करके उसमें आपको दिया जाएगा। तो उम्मीद है कि अगर आप कोर्स से जुड़ते हो तो आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। हम लोग फिर मिलेंगे कोर्स में एक बार, और एक बार फिर से आप सभी से मैं ये मैं वादा करता हूं कि अगर आप कोर्स से जुड़ते हो तो आपको एक भी परसेंट की कहीं कमी नहीं होने दूंगा। और आप भी मुझसे इस बात का वादा करिए कि हाँ सर, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगा, क्योंकि मेरे लिए 444 पद में एक पद पे चयन लेना बहुत ज्यादा जरूरी है और बहुत महत्वपूर्ण के साथ साथ बहुत अच्छा पद भी है। तो नो डाउट इसके लिए हम चांस एक ले सकते हैं, एक मेहनत कर सकते हैं। अगर ये 2-3 महीने की मेहनत आपकी पूरी जिंदगी बदल सकती है तो ये 2-3 महीने की मेहनत ही सही हम अच्छे से कर डालेंगे। टीम पूरी प्रतिबद्ध है दिन रात मेहनत करने के लिए, हम पूरी फैकल्टीज आपके साथ प्रतिबद्ध है मेहनत करने के लिए, लेकिन आपको भी हमारे कंधे से कंधा मिला के चलना होगा, आपको भी बराबर मेहनत करनी होगी। जब दोनों मेहनत करेंगे तभी सिलेक्शन होगा, और अगर इतना कर लेते हो तो निश्चित रूप से आपको कोई चयन लेने से नहीं रोक पाएगा। तो एक बार मैं इंतजार करूंगा कि आप लोग कोर्स से फिर से जुड़ें, फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।